मैं आपके लाया हूँ एक मस्त इंफॉर्मेशन। तो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सिंपली आप यहाँ पर देख रहे हैं Dynamic Ram. Dynamic Ram को हिंदी में कहते हैं, इसका जो शॉर्टकट होता है इसे डी ram भी कहते हैं। डी ram चिप के स्टोरेज सेल परिपथों में एक ट्रांजिस्टर और एक कैपेसिटर लगे होते हैं। डी ram को बार बार रिफ्रेश किया जाता है, जिसके कारण वो गति धीमी हो जाती है। इस प्रकार Dynamic Ram एक चिप ऐसी की सुविधा देती है जिसकी बिजली बंद करने पर वो नष्ट हो जाती है। इसमें क्या होता है Dynamic Ram में कि जो एक ऐसी इंफॉर्मेशन होता है जिसमें जब ये बंद होता है तो उसमें का जो सूचना होता है क्या होता है, डिलीट हो जाता है या हट जाता है। Dynamic Ram में कुछ अन्य उदाहरण हैं, देख सकते हैं। sd Ram यहाँ पर देख सकते हैं, साइनिशियस चयनिक Dynamic Ram, इसके बाद R D RAM, D D R S D RAM. इसके बाद देख लेते हैं Static Ram क्या होता है। इस ram में इसे क्या कहते हैं, Static Ram को हिंदी में शॉर्टकट इसका एस ram भी कह सकते हैं। इसमें डेटा तब तक संचरित रहता है जब तक कि विद्युत सप्लाई ऑन रहती है। इसमें डेटा कब तक रहता है, जब इसमें लाइट रहती है, बिजली रहती है, तब तक उसका डेटा होता है सुरक्षित होता है। Static Ram में स्टोरेज सेल परिपथों से एक से अधिक ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। इसके देख लेते हैं कुछ नॉन वोलेटाइल ram, और यहाँ पर देख सकते हैं special S RAM, S क्रोनसन S RAM और synchronous S RAM. Read only memory क्या होता है? Readonly memory ऐसे संक्षेप से rom कहा जाता है। इसे मेमोरी की उपस्थिति डेटा डेटा और निर्देशों को स्थायी होते हैं, जिस कारण इन्हें केवल पढ़ा जा सकता है, परंतु इसे डेटा और निर्देशों में परंतु करना परिवर्तन करना संभव नहीं है। डेटा और निर्देशों के कई स्थान के कारण कंप्यूटर विद्युत सप्लाई बंद होने पर भी इस चिप में भरी सूचनाएं सुरक्षित रहती हैं। इसे क्या है, यहाँ पर यहाँ पर आप देख रहे हैं जो सप्लाई होता है इसमें क्या होता है, सप्लाई नॉन वोलेटाइल मेमोरी होता है। और नेक्स्ट देख लेते हैं यहाँ पर P Rom क्या होता है। P Rom को हिंदी में क्या कहते हैं, प्रोग्राम Readonly memory जो होता है इसका संक्षिप्त नाम है। यह मेमोरी ऐसी है जिनके प्रोग्राम की सहायता से सूचनाओं की अस्थायी रूप से स्टोर किया जाता है। P Rom मेमोरी भी केवल एक ही बार में प्रोग्राम द्वारा भरा जा सकता है। इसमें भी एक ही बार में प्रोग्राम इसमें भरा जा सकता है। rom की तरह यह भी अस्थायी होती है, बाद में इसे बदला नहीं जा सकता है। इसमें एक बार में भरने के बाद दूस-, दूसरे बार में इसे बदल नहीं सकते हैं इसे। और देखते हैं नेक्स्ट EP Rom क्या होता है। E P ROM erasable programmable read only memory, इसका नाम संक्षिप्त है। एक ऐसी पी रोम मेमोरी है जिसका फिर से प्रोग्राम किया जा सकता है। इसकी सूचना को चिप में ही रखी गई विद्युत धारा के द्वारा अस्थायी रखा जा सकता है। किसी ई रोम सूचना अल्ट्रा वायलेट किरणें डालकर मिटाया जा सकता है। ई ई P Rom क्या होता है देख लेते हैं। ई ई P Rom यह electrical erasable programmable read only memory memory का संक्षिप्त नाम है। यह एक ऐसी ई P Rom है जिसकी प्रोग्राम करने के लिए सर्किट से हटाने और निर्माता को भेजने की आवश्यकता नहीं होती है। इसे एक विशेष सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम की सहायता से कंप्यूटर में ही प्रोग्राम किया जा सकता है। यह कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन में से संबंधित सूचनाएं रखी होती है। और नेक्स्ट देखते हैं इसमें क्या बताया है कि जो होता है सूचनाएं वो सॉफ्टवेयर में रखी होती है। इसके बाद द्वितीय मेमोरी क्या होता है, सेकेंड मेमोरी। द्वितीय मेमोरी का बाह्य या सेकेंड मेमोरी भी कहा जाता है। कंप्यूटर को मुख्य मेमोरी बहुत महंगी होने के कारण बिजली बंद कर देने पर उसमें रखी अधिकतर सूचनाएं नष्ट हो जाती है। इसमें भी इस सेम कंडीशन होता है। इसमें भी क्या होता है, जो सूचनाएं होता है वो क्या होता है, नष्ट हो जाता है जब बिजली को बंद हो जाता है। इसके इच्छा अनुसार बढ़ा सकते हैं और इसमें सूचनाएं अस्थायी रूप से स्टोर कर सकते हैं। इसके इसके लिए सहायक मेमोरी का उपयोग करना पड़ता है। इसकी कीमत तुलनात्मक दृष्टि से बहुत कम और डेटा स्टोर करने के लिए कैपेसिटी बहुत अधिक होती है। इसमें ऐसी सूचनाएं भंडारित की जाती है जिसमें लंबे समय तक सुरक्षित रखना हो तथा जिनकी सहायता से लगातार नहीं पड़ती हो। तो अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो ट्रिपल सी की तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो ऑनलाइन एजुकेशन ए को सब्सक्राइब करना। अभी अभी तक मुझे Instagram, Twitter या Facebook को फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप जाकर फॉलो कर सकते हैं। तो इस वीडियो को यहीं खत्म करते हैं, बाकी नेक्स्ट पार्ट में जाएंगे।